Delhi के दंगों में जो हाईकोर्ट ने कहा है, पिछले डेढ़ साल से हम वही कह रहे थे। ये दंगे, Delhi हाईकोर्ट ने कहा है कि ये दंगे एक सोची समझी साजिश के साथ किए गए हैं। और हम भी यही कह रहे थे कि हथियार इकट्ठे किए गए, बम इकट्ठे किए गए, योजना बनाई गई और सुनियोजित तरीके से Delhi को जलाया गया, Delhi में लोगों को मारा गया। और अगर उस दिन हम लोग मौजपुर चौक नहीं जाते तो रात में सोते हुए हजारों लोगों के कत्लेआम करने की तैयारी थी। पूरा जमुना पार का इलाका, यमुना विहार, भजनपुरा, करावल नगर, गोकलपुर, ये सारा पूरा घेर लिया गया था। चारों तरफ से लोगों के जाने के रास्ते बंद कर दिए गए थे और इतने हथियार इकट्ठे थे वहां पर, ताहिर हुसैन के घर पे या मुस्तफाबाद के स्कूल पे इतने हथियार इकट्ठे थे कि हजारों लोगों को मार दिया जाता सोते हुए। ये केस कांस्टेबल रतनलाल जी की हत्या का केस है जिसमें हाईकोर्ट ने यह टिप्पणी की है। पहले हथियार इकट्ठे किए गए, सीसीटीवी कैमरे बंद किए गए और सुनियोजित हिंसा की गई, चुन चुनकर लोगों को मारा गया है। आज Delhi हाईकोर्ट से जो सच सामने आया उसके बाद इस देश के कई बड़े-बड़े पत्रकार, तथाकथित पत्रकार, कई राजनेता और ऐसे फर्जी इंटेलेक्चुअल जो इन आतंकवादियों को बचाने के लिए Kapil Mishra के ऊपर इल्जाम लगा रहे थे, आज उनको Delhi की जनता से माफी मांगनी चाहिए। Delhi के दंगों का सच अब सामने आने लगा है।